JAGTE RAHO. बार बार एक ही प्रश्न आता है कि अहंकार क्या है, अहंकार से मुक्ति कैसे हो। और मैं कहता हूं अहंकार है भी नहीं और दिखता भी नहीं, लेकिन है तो बहुत कुछ। और वही अहंकार तो परमात्मा प्राप्ति में बाधक है। वो अहंकार है क्या? तुम जो भी काम धर्म के करते हो वो दिखावे के लिए करते हो या भीतर से उठता है? तुम्हारे बने बनाए मंदिरों में बजाए गए घंटे घड़ियालों का कोई लाभ नहीं है। वो घंटियां अगर तुम्हारे भीतर से उठती हैं तो कहीं भी उठ जाएंगी, उसका लाभ है। तुम जो सड़कों पर नमाजें पढ़ते हो उसका कोई लाभ नहीं। वो नमाज अगर तुम चलते चलते भीतर से पढ़ते हो, वो अल्लाह से प्रेम भीतर से उठता है, तो कोई शब्द नहीं चाहिए। वो अजान की आवाज तुम्हारे भीतर से उठनी चाहिए थी। वो अजान की आवाज मस्जिदों से कोई लाभ नहीं। वो अल्लाह का दीदार ही तब होगा जब उसके प्रेम के लिए पुकार भीतर से उठेगी। अहंकार, अहंकार दिखता भी नहीं है, अहंकार होता भी नहीं है, लेकिन फिर भी बहुत कुछ होता है। अध्यात्म, धार्मिकता, परमात्मा, अस्तित्व, खुदा, साक्षी, यह तभी उतरता है जब तुम ना रहो। जिनको भी खुदा मिला उनको तभी मिला जब उसको पाने वाला नहीं रहता। परमात्मा मिलता ही तब है जब तुम उसे चाहने वाले, उसे खोजने वाले तुम ना रहो। और तुम तो हमेशा ही रहना चाहते हो, तुम ही तो पाना चाहते हो उसे, और अपने अपने विशेषणों के साथ रहना चाहते हो। ये जो हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, शिया, सुन्नी, महामंडलेश्वर, श्री श्री एक सौ आठ, श्री श्री एक हजार आठ, ये विश्लेषण ही तो है। और तुम ही इन्हीं के इन्हीं से के साथ रहना चाहते हो और इन्हें धारण कर कर ही तुम परमात्मा पाना चाहते हो, जो कभी नहीं हो सकेगा।
परमात्मा को पाने के लिए तुम कहते हो शर्तें हैं, हैं बिल्कुल हैं, लेकिन वो कोई ऐसी शर्तें नहीं है जो तुम्हारी पुस्तकों में है। वो शर्त है कि तुम्हें कुछ छोड़ना पड़ता है। वो ये शर्त भी नहीं है कि तुम्हें घर छोड़ना पड़ता है, गाड़ी छोड़नी पड़ती है, बंगले छोड़ने पड़ते हैं, अपना बिजनेस छोड़ना पड़ता है। नहीं, तुम्हें तुमको छोड़ना पड़ता है, स्वयं को छोड़ना पड़ता है, स्वयं के नाम को छोड़ना पड़ता है, मंदिर मस्जिद को छोड़ना पड़ता है, दूसरे को, किसी भी दूसरे को जिसको तुमने पकड़ा है उसे छोड़ना पड़ता है, और गुरु को भी छोड़ना पड़ता है। इसीलिए मैं कहता हूं कि जो गुरु यह कहता है कि मेरे से दीक्षा ले लो, मैं परमात्मा से मिलाऊंगा, बिल्कुल ठीक ठीक समझ लेना कि वह स्वयं ही आज तक परमात्मा से नहीं मिला है, उसे उसका द्वार ही नहीं पता है। तुम बाहर के मंदिर छोड़ोगे नहीं तो भीतर का मंदिर कहां से उपजेगा? सुना है ना तुमने, मन मेरा मंदिर, तुम्हारे भीतर के मंदिर में बैठा है वो, तुम्हारा वो देवता जिसे तुम खोजे जा रहे हो, तुम्हारे ही भीतर बैठा है। तुम्हारे भीतर की मस्जिद से आनी चाहिए थी अजान की आवाजें। पूरा दिन भीतर की मस्जिद से अल्लाह अल्लाह की गूंज उठनी चाहिए थी। बाहर के मंदिर मस्जिद सभी झूठ है। और जब तक तुम बाहर की घंटियां बजाने की चेष्टा करोगे, बाहर की सड़कों पर ही नमाज पढ़ने की चेष्टा करोगे, तब तक याद ही नहीं आएगी कि हमारे भीतर भी एक मंदिर है जहां पर वो अल्लाह बैठा है, हमारी प्रतीक्षा कर रहा है कि मुझे चाहने वाला कब आएगा। लेकिन तुम बाहर ही खोजे जा रहे हो, वो भीतर विराजमान है। तुम सोचते हो तुम ही उसके लिए पागल हो, नहीं, वो तुमसे भी ज्यादा पागल है। दिन रात चौबीस घंटे तुम्हारी बाट निहारता है कि कभी तो तुम मुड़ोगे भीतर, लेकिन तुमने कभी भी भीतर के मंदिर में देखा ही नहीं। वहां धूप दीप कभी नहीं जलाई, वहां कभी भी घंटे घड़ियाल नहीं बजाए। भीतर की मस्जिद को ही भूल गए, वहां कभी भी अजान की आवाज नहीं गूंजी। सारी उम्र बाहर ही बाहर भागते रहे, पूरी जीवन बिता दिया, बाहर ईद मनाई, बाहर के लोगों के गले मिले, लेकिन जो भीतर खुदा बैठा है उससे गले मिलना भूल गए। उससे कभी भी ईद का चांद ना देखा।
वहां तुम गए ही नहीं। तुम धन पद प्रतिष्ठा के लिए बाहर भागते हो ना, तुम्हें बाहर भागने की ऐसी आदत हो गई कि तुम सोचते हो परमात्मा भी बाहर से मिलेगा। परमात्मा के लिए भी बाहर की ओर ही मुख किए हो, और जो भी परमात्मा को बाहर खोजेगा वो कभी भी परमात्मा को नहीं पा सकेगा। बाहर से संसार मिलता है, परमात्मा भीतर से मिलता है, लेकिन उसके लिए शर्त ऐसी है कि तुम पूरी नहीं कर पाते। धारणाएं छोड़नी पड़ती हैं, और तुमने हमेशा से ही पकड़ना सीखा है। मैं हिंदू हूं, मैं मुसलमान हूं, कैसे छोड़ेंगे वर्षों की धारणाएं, जन्म जन्म की धारणाएं? क्या तुम भीतर हिंदू हो या मुसलमान या सिख या ईसाई? भीतर से तुम क्या हो? नहीं, भीतर से तो तुम एक ही हो। जब वहां और कोई है ही नहीं तो हिंदू किसे कहोगे? क्योंकि हिंदू कहने के लिए तो मुसलमान का होना आवश्यक है। भीतर तो तुम, तुम जैसे भी नहीं हो, ना हिंदू ना मुसलमान ना सिख ना ईसाई ना ब्राह्मण ना शूद्र ना बच्चे ना बूढ़े। भीतर तो तुम कुछ और ही हो। भीतर तो तुम केवल एक ही हो, साक्षी, सनातन, समय से परे, काल से परे। जिस दिन उसे एक बार देख लोगे उस दिन तुम बाहर को भूल जाओगे। जिसे शाश्वत संपदा मिल जाए तो क्या वो संसार के कंकड़ पत्थर बटोरेगा? और क्या फिर उसे समझाना पड़ेगा कि कंकड़ों पत्थरों को त्याग दो? मैं इसीलिए कहता हूं ना कि तुम्हारे सारे त्याग व्यर्थ। तुम, तुम त्याग भी दूसरे के कहने से करते हो। तुम्हारा बोध नहीं जागा अभी तक। तुम कहते हो कंकड़ पत्थर त्यागेंगे, दमन करेंगे, जैसा तुम्हारे धर्मगुरु समझाते हैं, और तुम मूर्तावश त्याग करने की सोचते हो। होता फिर भी नहीं, क्योंकि तुमने शाश्वत को नहीं देखा। और जिस दिन देख लोगे उसको, उस दिन तुम्हारा हिंदुत्व, तुम्हारा इस्लाम कहाँ खो जाएगा तुम्हें भी पता नहीं चलेगा। उस दिन तुम कहाँ खो जाओगे तुम्हें यह भी ज्ञात नहीं रहेगा। तो कौन समझेगा, कौन संभालेगा तुम्हारी कंठी माला, कौन संभालेगा तुम्हारी टोपी, कौन तुम्हारा संभालेगा वहां तुम्हें गीता कुरान।
नहीं, वहां ना तुम्हें गीता चाहिए, ना कुरान, ना बाइबल, ना ग्रंथ। वहां तो वो होगा और तुम होगे, और कुछ भी तो नहीं चाहिए। तो अहंकार, अहंकार क्या है? अहंकार कुछ भी नहीं है, लेकिन अहंकार बहुत कुछ है। और जो नहीं है उसको मिटाना, यही तो कला है, और यही कला बुद्धों के पास है। मैं तुम्हें एक कमरे में भेज दूं जो कमरा खाली हो, और मैं तुम्हें कहूं कि इस कमरे में जो भी है उसे बाहर निकाल दो, तो तुम जाके क्या करोगे, कैसे बाहर निकालोगे? कमरे में तो कोई भी नहीं है। जहां कोई नहीं है वहां से उसे बाहर निकालना बड़ी मुश्किल का काम है। तुम तलवारें ले जाओ, भाले ले जाओ, कुछ भी ले जाओ, किसे बाहर निकालोगे, कैसे बाहर निकालोगे? तो अहंकार, अहंकार कैसा है, उसे कैसे समाप्त करोगे? वहां है भी नहीं, लेकिन वहां बहुत कुछ है। और यही विधि बुद्धों के पास है, और यही विधि बुद्ध तुम्हें समझाते हैं। जिस दिन इस मैं को बाहर निकाल दोगे, उस दिन वो खुदा सामने खड़ा है। तुम भूल गए, तुमने चूक कर दी, तुम्हें परमात्मा को पाना था। तुम्हारे शास्त्र, हिंदुत्व एक सीढ़ी थी, शास्त्र उस सीढ़ी की रेलिंग थे, और परमात्मा तुम्हारी मंजिल थी। इसी प्रकार इस्लाम, इस्लाम एक मार्ग है, वो सीढ़ी है, वो रास्ता है। कुरान रेलिंग है, उस रेलिंग को पकड़ के, कुरान को पकड़ के तुम्हें खुदा को पाना था। तुम खुदा को चूक गए। किसी ने हिंदुत्व को पकड़ लिया, किसी ने इस्लाम को पकड़ लिया, किसी ने गीता पकड़ ली, किसी ने कुरान पकड़ ली, और अपने अपने पकड़ने को ही सही ठहराने लग गए और लड़ने लग गए, और खुदा को भूल गए। मंजिल तो खुदा थी, पाना तो खुदा को था, जानना तो जदे जदे में परमात्मा को था। तुम हिंदू से ही संतुष्ट हो गए, तुम मुस्लिम से ही संतुष्ट हो गए। वो नहीं है, अहंकार नहीं है, लेकिन फिर भी बहुत कुछ है। और जो नहीं है उसको निकालना बड़ा मुश्किल काम है, और वो बड़ा आसान काम भी है। अगर कोई जीवन में तुम्हें बुद्ध मिल जाए तो एक मिनट में दिखा देगा। आज इतना ही, शेष किसी और दिन। अंत में तुम्हारे भीतर बैठे परमात्मा को मेरा नमन। तुम सभी जागो, JAGTE RAHO.